मैं संदीब आप सभी का जार कंपाइटेर्स बाई SK7 यूट्यूब चैनल पर फिर से स्वागत करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे यह मैं उमेद करता हूँ तो दोस्तों लेक्चर का सरवात करते हैं दो लाइन्स के साथ अब लोटके वापस मताना उनके साथ खुस हों जो तेरे बाद आ गए ये बदले हुए साल ने जो रंग बदले है न ये बदले हुए साल ने जो रंग बदले है न मुझे बदले हुए कुछ लोग याद आ गए तो दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग कुरमाली प्रेक्टिस सेट का पार्ट 20 करने वाले हैं आप कमेंट करके बताईएगा आपके टोटल कितने कोश्चन करेक्ट हुए पूरे इमानदारी के सा अधारस लेक्ट और सिक्रिप्वशन में एक टेलीक्राम गृपका लिंक दिया गया है आप है इस गृप में एड़ हो सकते हैं इस group में हम लोग कुर्माली के different topic पर discuss करेंगे और अगर आप इस channel पर new हो तो please आप इस channel को like, share और subscribe कर दें तो चलिए lecture शुरू करते हैं पहला question कुर्माली माने किना पाइन लागल आ है? यानि कि कुर्माली में कौन सा प्रत्य लगा है? option A माली, option B आली, option C माली या option D आली तो इसका correct answer हो जाएगा option B आली कुर्माली में जो है आली प्रत्य लगा है ध्यान दीजेगा, यहाँ आपके दो option में confusion होगा option B और option D में यहाँ जो दिया गया सब्द कुर्माली में माली में हर्षिकार है इसलिए प्रत्य में भी हर्षिकार वाला ही प्रत्य आएगा इसलिए यहाँ option B correct होगा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली भासा परिशत कर स्थापना कब हेल आहे यानि कि कुर्माली भासा परिशत का स्थापना कब हुआ option A 1972, option B 1973, option C 1974 या option D 1975 तो इसका correct answer हो जाएगा option B 1975, कुर्माली भासा परिशत का स्थापना जो है 1975 इस फी में हुआ तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली भासा डैस परिवार कर भासा है कुर्माली भासा जो है कौन से परिवार का भासा है option A आरिय, option B द्रविड, option C आगने या option D सबेगिला तो इसका correct answer हो जाएगा option A आरिय, कुर्माली भासा जो है आरिय भासा परिवार के अंतरगत आता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली एकटा डैस भासा है option A प्रांतिय, option B अंतरप्रांतिय, option C भारतिय, या option D बिस तो इसका correct answer हो जाएगा option B अंतरप्रांतिय, कुर्माली एकटा अंतरप्रांतिय भासा है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं गिरिश चंद्र महनताय कुर्माली साहित्ति के दैस काल महान पाटे कसनी करल आत यानि कि गिरिश चंद्र महनता के द्वारा कुर्माली साहित्ति को जो है इतने काल में बाटा गया है option A 3, option B 4, option C 5, option D 6 तो इसका correct answer हो जाएगा option B 4 ध्यान दीजेगा गिरिश चंद्र महनता के द्वारा कुर्माली साहित्ति को चार काल में बाटा गया है पहला आती जो, दूसरा मध्य जो, तीसरा काईब जो और चोधा हरित जो लेकिन डॉक्टर एचन सिंग के द्वारा जो है कुर्माली साहित्ति को तीन काल में बाटा गया है पहला आधी काल, दूसरा मध्य काल और तीसरा आधुनिक काल तो अभी हम लोग अगला कुश्यन देख लेते हैं कुर्माली काल मध्य काल 10 तक मानल गेल आहे उप्शने 1750 ले पहल, उप्शन B 1700 ले पहल, उप्शन C 1750 ले 1950 तक या उप्शन D 1950 ले एक हन तक तो इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा, उप्शन C 1750 ले 1950 तक ध्यान दीजेगा, आधी काल 1750 से पहले तक माना गया है मध्य काल 1750 से 1950 इस भी तक माना गया है और आधुनिक काल जो है, 1950 से अब तक माना गया है तो अभी हम लोग अगला कुश्यन देख लेते हैं यानि की कूर्माली में जो है कौन सा मूल सब्द है ओप्शन A, कूर, ओप्शन B, कूरम, ओप्शन C, कूर्म या ओप्शन D, माली तो इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा, ओप्शन C, कूर्म कूर्माली में जो है मूल सब्द कूर्म है ध्यान दीजेगा कुर्म में जब आली प्रत्य जोड़ा जाता है तो कुर्म आली बनता है तो अभी हम लोग अगला कुश्चन देख लेते हैं केरिया बहु पतिटा कने लिखल आए यानि की केरिया बहु जो पुस्तक है किनों ने लिखा उप्षन A काली पत मातो, उप्षन B सुरेंदरनात मातो, उप्षन C देवेंदरनात मातो या उप्षन D मनजय प्रमानिक तो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा उप्षन A काली पत मातो केरिया बहु किताब जो है काली पत मातो जी ने लिखा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं गांधीक जय पथीठा कने लिखल आहे यानि कि गांधीक जय जो पुस्तक है किनो ने लिखा option A, देविंदरनात मातो, option B, सुरेंदरनात मातो option C, मान सिंग मातो या option D, मन जय प्रमानिक तो इसका correct answer हो जाएगा option B, सुरेंदरनात मातो गांधीक जय किताब जो है सुरेंदरनात मातो जी ने लिखा मैंने बहुत ही details में कुरमाली साहित्ते द्वारा लिखल पथी को पढ़ाया है आपको लेक्चर जरूर देखना इस टॉपिक से आपके एक्जाम्स में एक से दो कुश्चन जरूर आईए तो अभी हम लोग अगला कुश्चन देख लेते हैं अहे डहरे पतीडा कने लिखल आहे यानि की अहे डहरे किताब जो है किनों ने लिखा option A, Dr. H. N. Singh option B, मान सें option C, कालीपत मातो option D, सुरिंदरनात मातो तो इसका correct answer हो जाएगा option A, Dr. H. N. Singh अहे डहरे किताब जो है Dr. H. N. Singh ने लिखा तो अभी हम लोग अगला कुश्चन देख लेते हैं फुरूं पतीडा कने लिखल आहे यानि कि फुरूं पुष्टक जो है किनों ने लिखा option A, Dr. Manjay Pramanik option B, Dr. Sanjay Pramanik option C, कालीपत मातो या option D, कौनों नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा option D, कौनों है ध्यान दीजेगा फुरूं जो किताब है ये किसिव चंदर मातो जी ने लिखा तो अभी हम लोग अगला कुश्चन देख लेते हैं कुर्माली माने कौनटा दिर्गस्वर है यानि कि कुर्माली में कौन सा दिर्गस्वर है option A, option B हर्षी, option C ओ, या option D, A तो इसका correct answer हो जाएगा option D, A तो अभी हम लोग अगला कुश्चन देख लेते हैं डौ का उच्चरान कहां ले है यानि कि डौ का उच्चारन कहां से होता है option A, out option B, count option C, मुर्धा या option D, तालू तो इसका correct answer हो जाएगा option C, मुर्धा डौ का उच्चारन जो है मुर्धा से होता है अभी हम लोग अगला कुश्चन देख लेते हैं जो कर उच्चरन कहां ले है यानि कि जो का उच्चारन कहां से होता है option A, तालू option B, मुर्धा option C, दांत या option D, होट तो इसका correct answer हो जाएगा option A, तालू जो का उच्चारन जो है तालू से होता है तो अभी हम लोग अगला कुश्चन देख लेते हैं कुर्माली माहने वेंजन के किना कतिक यानि कि कुर्माली में जो है वेंजन को क्या कहते हैं option A, सरान option B, भजानू option C, उसरनी या option D, साड़ा तो इसका correct answer हो जाएगा option B, भजानू कुर्माली में जो है वेंजन को भजानू कहा जाता है ध्यान दीजेगा सरान का मतलब क्रिया भजानू का मतलब वेंजन उसरनी का मतलब स्वर और साड़ा का मतलब सब्द होता है तो अभी हम लोग अगला कुश्यन देख लेते हैं कुर्माली महने ध्वनी के किनकरहल जाए यानि कि कुर्माली में ध्वनी कо क्या कहते है option A, दामस option B, उसरनी option C, आहना या option D, मोजारा तो इसका correct answer हो जाएगा option A, ध्वस कुर्माली में ध्वनी को दामस कहते है उसरनी का मतलब oswar आना का मतलब लोकोगती और मोजरा का मतलब महावरा होता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली माने link कि नारक में है यानि कि कुर्माली में link कितने प्रगार के होते हैं option A, 2, option B, 3, option C, 4 या option D, 5 तो इसका correct answer हो जाएगा option C, 4 कुर्माली में जो है link चार प्रकार के होते हैं पहला नरा link यानि कि पूल लिंग, दूसरा मेदी link यानि कि इस्तरी link तीसरा दूजी link यानि कि उवै लिंग, और जवधा लहरा link यानि कि नपुन सक लिंग तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली महाने वचन के किना करतेगी, यानि कि कुर्माली में वचन को क्या कहते हैं option A, option B, लेखा, option C, आंगा, या option D, यकुन तो इसका correct answer हो जाएगा, option B, लेखा कुर्माली में वचन को लेखा कहते हैं ध्यान देजेगा, कुर्माली में लेखा दो प्रकार के होते हैं पहला, अना लेखा, यानि कि एक वचन, जिसे इंगलिस में singular number कहते हैं दूसरा सांगी लेखा, यानि कि वचन, जिसे इंगलिस में plural number कहते हैं ध्यान दीजेगा, आना का मतलब लोकुक्ती, आंगा का मतलब संया, और यकुन का मतलब समास होता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं तो इकर सांगी लेखा किना है, यानि कि तुम का बहु बचन क्या है option A, अखरा, option B, तरा, option C, हमरा, या option D, सवेगिला तो इसका correct answer हो जाएगा, option B, तरा, यानि कि तुम लोग तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं जाबे कर सांगी लेखा किना है, यानि कि जाबे का बहु बचन क्या है option A, जाबे, option B, जाएगा, option C, जाबे है या option D, जाएगा, तो इसका correct answer हो जाएगा, option C, जाबे है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली महने आगा किना रखमेक है, यानि कि कुर्माली में संग्या कितने प्रकार के होते है option A, 3, option B, 4, option C, 5 या option D, 6 तो इसका correct answer हो जाएगा, option C, 5 कुर्माली में संग्या 5 प्रकार के होते है मैंने बहुत ही details में आगा, यानि कि संग्या पढ़ाया है, आप वो जरूर देखना तो अभी हम लोग अगला question देख लेते है कुर्माली माने आईजी किना रखमेक है यानि कि कुर्माली में सर्वनाम कितने प्रकार के होते है option A, 5, option B, 7, option C, 8 या option D, 4 तो इसका correct answer हो जाएगा option C, 8 कुर्माली में सर्वनाम 8 प्रकार के होते है अगर यहाँ option में 6 रहता तो आप 6 को टिक करना क्यूंकि कुर्माली में सर्वनाम मुख्यता 6 प्रकार के होते है और वहीं अगर वो option में 6 नहीं रहेगा तो इसका correct answer 8 होगा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते है देही बाचिक आंगा कौन टा है यानि कि इन में से जो है कौन भाव बाचिक संग्या है option A, guru got, option B, dial, option C, ne di, option D, बुड़ापा तो इसका correct answer हो जाएगा option D, बुड़ापा इन में से बुड़ापा जो है भाव बाचिक संग्या है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कहां कौन भाचिक आई जी है यानि कि कहां जो है कौन से प्रकार का सर्वनाम है option A, खांच भाचिक, option B, जन भाचिक, option C, अन ठेकान भाचिक या option D, ठेकान भाचिक तो इसका correct answer हो जाएगा option A, खांच भाचिक यानि कि प्रश्ण भाचिक तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली महाने गुनीन किना रकमेक है यानि कि कुर्माली में विश्श्ण कितने प्रकार के होते हैं option A, 3, option B, 4, option C, 5 या option D, 6 तो इसका correct answer हो जाएगा option B, 4 कुर्माली में जो विश्श्ण 4 प्रकार के होते हैं मैंने बहुत ही details में विश्श्ण पढ़ाया है आप वो लेक्चर जरूर देखना तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कुर्माली महाने पर एक किना रकमेक है यानि कि कुर्माली में कारक कितने प्रकार के होते हैं option A, 4, option B, 5, option C, 7 या option D, 8 तो इसका correct answer हो जाएगा option D, 8 कुर्माली में जो है कारक आठ प्रकार के होते हैं ध्यान दीजेगा परी का मतलब कारक होता है मैंने बहुत ही details में कारक पढ़ाया है आपको लेक्चर जरूर देखना कारक से आपके exams में question जरूर आएंगे तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं लाल मिया कर, बेजाईन, राक, कर्माने किना है देख option A, सुराज, option B, मौरिच, option C, पाखना या option D, आम तो इसका correct answer हो जाएगा option B, मौरिच यानि की मिर्चा ये एक important कुर्माली पहली है इसे आप ध्यान में रखिएगा तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं 700 रुखना, 700 बेसीला काटलेनी, काटाईक, आसन, बाखला कर्माने किना है दिख? option A, छाइर, option B, रोद, option C, डहर या option D, पाखना तो इसका correct answer हो जाएगा option A, छाइर, यानि की छाया ध्यान दिजेगा, हरोद का मतलब दूप डहर का मतलब रास्ता और पाखना का मतलब पत्थर होता है तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं कहां जाइसरे दादा, धाइत, कोईर के कहां जाइसरे दादा, तुलांग, छाइड के उपर लिखत, गीत टा, किना गीत है option A, टूसू गीत, option B, बानना गीत option C, करम गीत, या option D, सरहुल गीत तो इसका correct answer हो जाएगा, option D, सरहुल गीत ये जो है, एक सरहुल गीत है, मैंने लोग कीत बहुते details में पढ़ाया है, आप वो lecture जरूर देखना तो अभी हम लोग अगला question देख लेते हैं आची माची करमा ने किना है, यानि कि आची माची का मतलब क्या है, option A, बेजाएं माची option B, एको माची नहीं, option C, अमंगल, या option D, को नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा, option C, अमंगल ये जो है, एक important कुरमाली महजरा, यानि कि महवरा है इसे आप ध्यान में रखिएगा, तो दोस्तों, ये था कुरमाली practice rate का part 20, आप comment करके बताएगा, आपके total कितने question correct हुए, पूरे इमानदारी के साथ, तो दोस्तों, आशा करता हूँ, आज के lecture आप सभी को अच्छा लगा होगा, अगर आपको ये lecture अच्छा लगा होगा, तो प्लीज, आप इस channel को like, share और subscribe कर दें, जैसा कि मैं हमेंसे कहता हूँ, कर दिखाओ कुछ ऐसा कि पूरी दुनिया करना चाहे, आपके जैसा, तो तक के लिए, आप सभी अपना ध्यान रखें, और पढ़ाई मन लगा करें, और अपने मापाप का हमेशा फादर करें, आप से जन मुलाकात होगी, लेक्चर देखने के लिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद